हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Suraj Patel education में आप सभी दोस्तों का फिर से एक बार तहे दिल से स्वागत है। दोस्तों जैसे कि आपको इधर स्क्रीन पे दिख रहा है कि mumbai university के तरफ से फिर से एक बार अपडेट आ चुका है। दोस्तों ये जो अपडेट है ये F.Y.B.Com के स्टूडेंट के टाइम टेबल को लेके है। यस दोस्तों, सही सुन रहे हो, F.Y.B.Com के स्टूडेंट के टाइम टेबल को लेके है। दोस्तों जैसे कि इस वक्त आपको स्क्रीन पे दिख भी रहा होगा कि मैं टाइम टेबल आप लोगों को दिखा रहा हूं, लेकिन ये किन स्टूडेंट का है, FY किन स्टूडेंट का है, ईयरली पैटर्न के स्टूडेंट का है कि सेमेस्टर पैटर्न के स्टूडेंट का है, तो वो भी जानना बहुत जरूरी है। देख लीजिए दोस्तों, ये जो है ये सेमेस्टर पैटर्न के स्टूडेंट का है, ये सेकेंड सेम के स्टूडेंट का एग्जाम है जो 50 मार्क्स का एमसीक्यूज पेपर होने वाला है, 50 ही मार्क्स मिलने वाले हैं। ठीक है, मतलब हर एक क्वेश्चन आपको एक मार्क प्रोवाइड करवाएगा। साथ ही साथ कुछ इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है जो आपको पिछले टाइम भी था सेम वन में, सेम चीज इधर भी फॉलो है कि सुबह 9 से लेके 6 बजे के बीच में एग्जाम होगा। आप कोई भी 9 से 6 बजे के बीच का एक स्लॉट एक घंटे का आप कोई भी टाइम में एक एग्जाम दे सकते हो। लेकिन किसी स्टूडेंट ने, क्योंकि 6 बजे स्लॉट बंद हो जाएगा, अगर आपने 5:30 पे एग्जाम चालू किया तो आपको सिर्फ 30 मिनट मिलेंगे 6 बजे, क्योंकि इनका आ, पूरा ये जो सर्वर है पूरा बंद हो जाएगा। मतलब आप 6 ऐसा ही नहीं सोच सकते कि 6:30 तक मुझे टाइम मिलेगा, वो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी, उसमें mumbai university का कोई भी लेना देना नहीं होगा। बात आती है कि सर मॉक टेस्ट कब होगा, तो दोस्तों मॉक टेस्ट मैं टाइम टेबल के पहले मॉक टेस्ट का बता दे रहा हूं कि मॉक टेस्ट ऑनलाइन होने वाला है, 26 जुलाई से होगा, 9 बजे से चालू हो जाएगा और 29 जुलाई तक रहेगा। 26 से लेके 29 जुलाई तक का रहेगा। 26 को 9 बजे चालू होगा, 29 को मिडनाइट 12 बजे खत्म हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो आपको मॉक टेस्ट का पता चल चुका है और ये अपडेट मेरे चैनल पे मॉक टेस्ट जैसे ही चालू होगा मैं अपडेट कर दूंगा मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। तो यार इसी चीज के वजह से आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलिए, because आपको यही अपडेट मेरे चैनल पे बहुत ही जल्दी, सभी से जल्दी देने की पूरी कोशिश करूंगा। दोस्तों बात करते हैं टाइम टेबल को लेके। दोस्तों टाइमिंग सेम रहेगा, सुबह 9 से लेके 6, आप कोई भी एक घंटे का टाइमिंग दे सकते हो। लेकिन टाइम टेबल बताने के पहले आपको आपके हॉल टिकट में या तो आपके जब आपने फॉर्म फिलअप किया होगा तो उसमें आपको अपने कोर्स कोड देख लेना और सब्जेक्ट कोड देख लेना। ठीक है, तो देखिए फ्राइडे से चालू हो रहा है, 30 जुलाई से पेपर चालू है। पहला पेपर है बिजनेस कम्युनिकेशन का, ठीक है। सैटरडे को पेपर है बिजनेस इकोनॉमिक का। मंडे 2 अगस्त के दिन दोस्तों आपका है फाउंडेशन कोर्स 75 मार्क्स का, क्योंकि 25 मार्क्स आपका इंटरनल होता है जिसमें आपका वाइवा प्रोजेक्ट एंड ऑल ये सब रहता है, राइट। ठीक है, वो एक अलग रहता है, मैं आपको नीचे बता देता हूँ आपको।
ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों जैसे कि अगर हम नीचे आते हैं तो फिर आपका आता है तीन अगस्त के दिन। तीन अगस्त के दिन आपका कॉमर्स का पेपर है। चार अगस्त के दिन वेडनेसडे के दिन इन्वायरमेंटल स्टडी का पेपर है। पांच अगस्त के दिन दोस्तों आपका मैथमेटिक्स का पे, पेपर है। सिक्स अगस्त के दिन आपका अकाउंटिंग एंड फाइनेंस मैनेजमेंट का है। सेवन अगस्त को दोस्तों जो मैंने आपको बोला था कि उधर फाउंडेशन कोर्स आपका सेवेंटी फाइव मार्क्स का, ट्वेंटी फाइव मार्क्स का आपका जो इंटरनल टेस्ट है वो इधर होने वाला है। ठीक है दोस्तों, तो आपका ये पूरा क्लियर हो चुका होगा डाउट, ये एफ वाई बी कॉम का। अब बात कर लेते हैं एफ वाई बी ए के स्टूडेंट का। दोस्तों जो गाइडलाइन मैंने आपको जो एफ वाई बी कॉम के स्टूडेंट को दिया हुआ था, सेम गाइडलाइन की टाइमिंग वाइमिंग एंड ऑल ये सब चीज सेम है। मॉक टेस्ट भी आप दोनों का एफ वाई बी कॉम और एफ वाई बी ए का सेम है। छब्बीस जुलाई से चालू होगा, उनतीस जुलाई तक का रहने वाला है। दोस्तों आपका भी एग्जाम जो डेट चालू होने वाला है वो तीस जुलाई से ही होने वाला है। टाइमिंग आप में भी एकदम सेम रहेगा, नौ से लेके छह। आपको अपने सब्जेक्ट कोड को ध्यान में रखना होगा, ठीक है, ये कोड को ध्यान में रखना होगा। तीस जुलाई से आपका कम्युनिकेशन स्किल इन इंग्लिश चालू होगा। थर्टी फर्स्ट जुलाई से आपका लैंग्वेज मराठी, उर्दू, हिंदी, फ्रेंच, ठीक है, ये रहेगा। दो अगस्त से दोस्तों आपका फाउंडेशन कोर्स का पेपर होगा, ठीक है। देन फिर हम नीचे चले जाते हैं तो दोस्तों अब ये है तीन अगस्त। तीन अगस्त को आपके दोस्तों लैंग्वेज मतलब English, Marathi, Urdu, subject को ध्यान में रखना दोस्तों आप लोग, ठीक है। Psychological, philosophy, economic, history paper, social science, political science, geographical and rural development, ठीक है, ये आपका तीन अगस्त के दिन होगा, ठीक है। बाद में आता है चार अगस्त, सेम चीज ऊपर वाला पूरा नीचे होता है, ठीक है, आपके टॉपिक के एंड ऑल ये देख लीजिए, सब्जेक्ट कोड देख लीजिए। आपका पेपर चार अगस्त, पांच अगस्त और लास्ट जो आपका दोस्तों पेपर होने वाला है वो पेपर है छह अगस्त। तो छह अगस्त के दिन आपका भी फाउंडेशन कोर्स का पेपर होगा, जैसा एफ वाई बी कॉम में रहता है ट्वेंटी फाइव मार्क्स का जो इंटरनल टेस्ट है, ठीक है दोस्तों। तो आई होप दोस्तों कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिए, और अपने ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को जरूर शेयर कीजिए। कोई भी डाउट हो तो प्लीज वीडियो में कमेंट करके हमें जरूर बताइए। थैंक यू सो मच दोस्तों।